Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
जो बहुत अच्छी संगति हुई हमारी बड़ोदरा की, बहुत शांत हुई, दो ढाई सौ लोग उसमें आए, सब सफ़ेद कपड़ों में आए, बहुत शांति से हुई, बहुत कम सवाल आए, डिसिप्लिन में चली, मिनट टू मिनट में चली, टाइम टू टाइम में चली, खाना बहुत अच्छा, अरेंजमेंट बहुत अच्छा, पके पकाए लोग हैं वो सारे सारे, बहुत अच्छी उनकी संगति रही। तो वहाँ एक चेतन पटेल करके आए, दीपक पटेल या चेतन पटेल, पटेल नाम था, कुछ ऐसे ही था। उन्होंने कहा जी मैं दो मिनट बात करना चाहता हूँ। ठीक है भाई करो, अलग में बात करना चाहते हैं, सवाल जवाब हैं तो करो। वहाँ उन्होंने फिर वही बात कही कि जी सारी बातें ठीक हैं, पर साइंस जर्नी ये कहती है कि जो समण शब्द है उसका अर्थ ये नहीं है जो आप लोग बता रहे हैं। साइंस ये कहती है, साइंस जर्नी ये कहती है, चैनल ये कहता है कि जो समणों के अंदर सिखाने वाले लोग होते थे वो वमण होते थे। तो मैंने कहा भाई आप ये कहना चाहते हो कि जो बुद्धिमान लोग होते थे वो वमण होते थे। कह रहे जी नहीं, वो ये कह रहे हैं कि जो पढ़ाने वाले लोग होते थे, तो भाई पढ़ाने वाले लोग तो पढ़ने वालों से ज़्यादा बुद्धिमान होंगे ना। तो बोले हाँ जी हाँ। तो आप ये कहना चाहते हो कि जो वमण लोग हैं वो समणों से ज़्यादा बुद्धि वाले लोग थे, वो पढ़ाने वाले थे और हम पढ़ने वाले थे, पर दोनों एक ही है, यही बात कह रहे हो? कह रहे हाँ जी यही बात है। तो मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा भाई रे, साइंस जर्नी जो चैनल है वो वैचारिक नहीं है, इसको आप ध्यान देना। वो एक चैनल है, वो क्या करता है, वो किसी भी व्यक्ति के जो किसी की किताब छपी है या कोई बोलने वाला है या किसी के पास में कोई डिग्री विग्री है या कोई किसी का कॉलेज का प्रोफेसर वगैरह है या कोई भाषण देने वाला है या कोई किसी संगठन में काम करने वाला है, उसको डिबेट में लेके आता है और उसके अगेंस्ट में दूसरी विचारधारा के आदमी को लेके आता है सवाल जवाब में और दोनों को भिड़ाता है और दोनों को भिड़ा के सवाल जवाब करता है। या वो क्या करता है कि दूसरे मत की जो किताबें हैं उन किताबों में से कुछ निकाल के लाता है, कुछ देवी के बारे में, कुछ देवता के बारे में, कुछ किसी जानकारी के बारे में, और वो उसको बताता है कि ये गलत है, ये सही है, ये इस तरह से इस तरह से करता है, पर वो चेहरा नहीं दिखाता और वो मोस्टली बात करता है। उसके व्यूवर अच्छे हैं क्योंकि लोगों को ऐसे तर्क वितर्क में मज़ा आता है। पर जरा आप ये सोचो कि वो चैनल कर क्या रहा है। वो चैनल उनका भी प्रचार कर रहा है, अपना प्रचार नहीं कर रहा है। वो उनके विचारधारा का प्रचार कर रहा है, उनके शब्दों को मजबूत कर रहा है, उनके देवी देवताओं को, आडंबरों को आपको बार-बार बता रहा है कि ये ऐसे है, ये ऐसे, ये ऐसे है। ठीक वैसे जैसे रामायण के अंदर हमारे लोग चिल्लाते हैं कि शंभूक ऋषि का गला काट दिया राम ने, ये एक शेड्यूल cast के साथ में अच्छा नहीं किया।
पहली बात तो शंभूक ऋषि शेड्यूल cast नहीं थे, क्योंकि उस समय तक शेड्यूल cast नाम का कोई शब्द ही नहीं था, cast ही नहीं थी कोई, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर आप अपने शंभूक ऋषि को बताते हो, आप ये कहते हो कि शंभूक ऋषि मेरे हैं, तो आपको ये बात मानना पड़ेगा कि राम उसके विरोध में है, तो आपको राम की भी बात माननी पड़ेगी और राम की पूरी कहानी भी सत्य माननी पड़ेगी। आप अगर शंभूक ऋषि को सत्य मानोगे सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको मारा तो हमारे आदमी को मारा, पर जिसने मारा है वो भी तो स्वीकार करना पड़ेगा। फिर आप रामायण को काल्पनिक नहीं कह सकते, आप फिर रामायण को यथार्थ में बदल दोगे, क्योंकि आप उनके करेक्टर का एक का नाम ले रहे हो तो दूसरा अपने आप सत्यापित हो जाता है। अगर एक करेक्टर की एग्जिस्टेंस, एक करेक्टर की आपने यस कर दिया कि ये करेक्टर है, तो पूरी रामायण यस हो जाती है। फिर आप ये मत कहना कि ये तो काल्पनिक है। अगर वो काल्पनिक है तो शंभूक ऋषि भी काल्पनिक है, और अगर वो काल्पनिक नहीं है तो शंभूक ऋषि भी काल्पनिक नहीं है। यानी शंभूक ऋषि अगर काल्पनिक है तो पूरी रामायण काल्पनिक है। और अगर आप ये कहते हो कि शंभूक ऋषि को मारा ही गलत किया और आपने उसको सत्यता मान ली, एग्जिस्टेंस मान ली, उसका यथार्थ मान लिया, तो फिर पूरी पूरी कहानी आपको माननी पड़ेगी। आप दो तरफा नहीं चल सकते कि शंभूक ऋषि भी है और रामायण काल्पनिक भी है। इसको समझो। वो जो देवी देवताओं की बहस कराता है तो आप अनजाने में देवी देवता को भी यस करते हैं, आप आडंबर पाखंड को भी यस करते हैं। अगर उनकी किताब से बहस करते हैं तो उनकी किताब को यस करते हैं, उनकी किताब को भी आप अस्तित्व में मानते हैं। कहा तो आप ये कहते हैं डॉक्टर Ambedkar ने कहा है कि सारी किताबें काल्पनिक हैं, इनके कोई लेखक नहीं है, इनका कोई इतिहास नहीं है, इनका कोई जानकार नहीं है, सब पुराण के नाम से आती हैं, ये कहीं इनके साक्ष्य नहीं मिलते, कहीं पत्थर पर लिखा नहीं मिलता, कहीं ताम्रपत्र पर लिखा नहीं मिलता, कहीं इसका कोई चीज़ है नहीं, कहीं कहीं इनके चिन्ह नहीं मिलते, कहीं इनका आर्कियोलॉजी नहीं मिलती, कहीं इनके टापू नहीं मिलते, कहीं इनका सोने की तलवार नहीं मिलती, कहीं इनका सोने का रथ नहीं मिलता, कहीं सोने का हिरण नहीं मिलता। कहाँ तो आप ये ये चिल्लाते हो कि डॉक्टर Ambedkar ने ऐसा कहा है, बिल्कुल सच कहा है, और कहाँ आप उसमें बहस में उलझ जाते हो कि ये बात ऐसे हुई तो गलत थी, ये बात ऐसे हुई थी। चार बात अगर आपके फेवर में नहीं है और एक बात फेवर में डाल दी है और फेवर वाली बात को आप यस करोगे तो चार बात भी आपको यस करनी पड़ेंगी। ये प्रकृति का नियम है। इसलिए साइंस चैनल जो चैनल जो जो चैनल है, जो साइंस जर्नी का चैनल है, वो उनकी बातें करता है, उन्हीं की किताबों की बातें करता है, उन्हीं की बहस करता है। और इस बहस का अब एंड हो जाना चाहिए, क्योंकि हमारे पास में हमारा बताने का बहुत कुछ है। समणों के बारे में क्यों नहीं बताता साइंस जर्नी चैनल? समणों के बारे में क्यों बहस नहीं होती? या समणों के बारे में इतने सारे समण हैं, इतनी बड़ी सभ्यता है, इतनी बड़ी संस्कृति है, उसका जिक्र क्यों नहीं होता? ये मैंने उनको कहा। फिर मैंने उनसे ये कहा, भाई रे मेरे को एक बात बताओ, कि अगर सारे लोग जो बमण हैं, अगर वो पढ़ाने वाले हैं और समण पढ़ने वाले हैं और दोनों एक ही परिवार के भाई भाई हैं, तो भाई जो गौतम बुद्ध हैं वो पढ़ाने वाले हैं या पढ़ने वाले हैं? कह रहे पढ़ने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं। भाई सबसे ज़्यादा पढ़ाने वाले हैं या नहीं है? हाँ, सबसे बड़े गुरु हैं। तो भाई सबसे बड़े गुरु हैं तो उन्होंने तो अपने आप को कभी बमण कहा नहीं, ब्राह्मण कहा नहीं, वो तो हमेशा अपने आप को महाश्रमण बोलते थे। तो क्या गौतम बुद्ध झूठ बोल रहे हैं? क्या जी हाँ, ये तो मैंने सोचा नहीं। अरे भाई सोच लो एक बार, क्योंकि जब आप सामने वाले को ये कहते हो कि ये हमसे ज़्यादा बुद्धिमान है, पढ़ाने वाला है, तो साथ साथ आप ये भी कहते हो कि हम कम बुद्धिमान हैं, हमें कुछ आता जाता नहीं है। तो आप जब ये कह रहे हो कि समण वमण एक ही हैं, पर वमण में जो लोग हैं वो हमें पढ़ाने वाले हैं और हमारे भाई हैं, तो आप कम बुद्धि वाले हो, इसको स्वीकार करते हो, तो ये स्वीकार करना पड़ेगा आपको, पहली बात। दूसरी बात यह है कि फिर झगड़ा किस बात का है जब दोनों भाई हैं, तो ये खाई किस लिए है? वो जो बमण है वो समणों का इतना दुश्मन क्यों है कि ना उसको ज़मीन देता है, ना जायदाद देता है, उसके गले में हांडी टांगता है, उसके पीछे झाड़ू टांगता है। कह रहा ये तो मैंने सोचा नहीं। तो भाई इसको सोच लो कि उसका व्यवहार कैसा है कैसा नहीं है, और एक बार जो साइंस जर्नी में लोग हैं उनसे भी एक बार पता कर लो कि ये चीज़ कैसे है कैसे नहीं, क्योंकि हम थक लिए इस बात से। समण का प्रचार आज ज़्यादा हो रहा है तो लोग समण वमण की चर्चा लेके आ रहे हैं। फिर मैंने उनसे कहा कि भाई साइंस जर्नी में कौन व्यक्ति है जो इसको करता है? उन्होंने कहा जी राजीव पटेल की जो बहस है वो हमने सुनी है। तो मैंने उनसे कहा भैया राजीव पटेल जी से मेरी बात हुई है। अब राजीव पटेल जी पत्थर पे लिखे को सच मानते हैं, पर बुद्ध क्या कहते हैं? बुद्ध ये कहते हैं कि लिखे को सच नहीं मानना है, पढ़े को सच नहीं मानना है, बताए हुए को सच नहीं मानना है, मेरे नाम से कोई बताए उसे सच नहीं मानना है, मेरे कोई दावा करे कि मेरे परिवार से है ये बात बुद्ध ने कही मैंने सुनी है तो सच नहीं मानना है। कोई कुछ भी कहे, आपने सच कब मानना है? आपने सच जब मानना है उस बात को जब आप उस पर तर्क करो और तर्क, तर्क करने के बाद में वो तर्क की कसौटी पे इस मामले में अच्छी बैठे कि वो सबका वेलफेयर करेगी, सबके लिए गुणकारी, सबके लिए अच्छी है, पहली बात। दूसरी बात, जो बात आप तर्क पे कर रहे हो वो आपके अनुभव पे भी सही उतरनी चाहिए, यानी आप उसको अपने अंदर उतार के देखो कि तर्क तो कर लिया आपने बुद्धि से, क्या वो बात शरीर के जो हमारे भाव आते हैं, जो शरीर की तरंगें आती हैं, क्या उसके हिसाब से भी वो सही है या नहीं है, तो पता चलेगा। शरीर की तरंगें कैसे चेक करते हैं? शरीर की तरंगें ऐसे चेक करते हैं जैसे घर में माँ बाप बैठे हुए हैं और कोई किराया लेने आ गया घर का, जो घर का मालिक है, तो बच्चे से ये कहलवा दिया, कह दे पापा घर पे नहीं है, और पापा घर में बैठे हुए हैं। तो बच्चे ने तो जाने अनजाने अपने <coughs> माँ बाप का आदेश मान के कह दिया अंकल जी पापा घर पे नहीं है।
पर पापा अपने मन में देखे शरीर में कि ये बात सही है या नहीं है, वो अनुभव पे देखे तो वो देखेगा कि उसके शरीर में ये बात एक्सेप्ट नहीं हुई, ये झूठी बात है, ये गलत बात है, सच्चाई से परे बात है। तो जितनी बातें हम तर्क वितर्क में करते हैं उनको खुद पे उतार के देखें कि ये बात ठीक है या नहीं है। अगर वहाँ ठीक बैठती है तो वो बात ठीक है, तो अनुभव पर उतार के देखना चाहिए। तो बुद्ध जैसे व्यक्ति उस समय कहते हैं, जबकि ना उस समय किताब थी, ना ताम्रपत्र थे, ना पत्थर थे कि भाई इन बातों को लिखा पढ़ा जो भी है इनको नहीं मानना है, तर्क पे मानना है। कोई ज्ञानी आदमी है, कह के गया है, अपनी बात के लिए मना कर रहा है, तो कोई कारण तो होगा। यही कारण था, क्योंकि पत्थर पे लिखी बात किसने लिखी, किसने नहीं लिखी, कब लिखी, इसका वेरिफिकेशन नहीं होता। वेरिफिकेशन आज के समय साइंस के ज़माने में अगर होता है तो जो चीज़ कार्बन डेटिंग में जिसमें कार्बन होता है, जैसे पेड़ की छाल है, पेड़ है, कोई मानव है, कोई जीव है, कोई हड्डी है, यानी कोई ऐसा पदार्थ है पेड़ का या जीवित होने का, उसमें जिसमें कार्बन है, उससे पता चलता है कि ये कितने हज़ार साल पुराना है, कितने हज़ार साल पुराना नहीं है। पर पत्थर में कार्बन नहीं होता, पत्थर में कार्बन नहीं होता, इसलिए पत्थर की डेटिंग नहीं होती, पता नहीं चल पाता। तो पत्थर की डेटिंग को अनुमान से करते हैं, इस काल में ये हुआ होगा, यहाँ ये लिखा है, कुछ बात सच्ची जोड़ते हैं इतिहासकार, कुछ गलत जोड़ते हैं। तो भाई जब आपकी शिक्षा चली गई, आपके पास अक्षर ज्ञान नहीं, अक्षर बाद में बने हैं, अब किसने लिखा, क्या लिख दिया, क्यों लिख दिया, सारी बातें सच नहीं हो सकती हैं। कुछ बातें कौमा बिंदी इधर उधर घुमा के बदल भी सकता है आदमी, क्योंकि अगर आदमी के भाव अच्छा नहीं है, मन अच्छा नहीं है तो कर सकता है। तो आंख बंद करके यकीन करने का नहीं है। फिर हमने उनसे ये पूछा, अच्छा ये बताओ, जो भी उनका नाम था चेतन पटेल या जो भी था, अरे भाई वमण को तो वमण वमण सब, सब करते हो, पर ये जो इतने सारे लोग हैं जिनकी संस्कृति के बारे में, जिनकी संस्कृति के बारे में डॉक्टर Ambedkar भी कहते हैं, सारी दुनिया कहती है कि भारत की ये जो संस्कृति है ये बहुत विशाल है, बड़ी बहुत बढ़िया है, हमारे काले लोगों की, जो यहाँ के काले लोग हैं, सफ़ेद लोगों की बात नहीं कर रहा मैं। तो भाई उस संस्कृति का कोई नाम तो होगा, तुम मेरे को नाम ही बता दो उस संस्कृति का क्या है। तो घुमा फिरा के नाम तो बताया नहीं, मैंने उनको बताया कि भैया उसको श्रमण संस्कृति बोलते हैं, और श्रमण संस्कृति को पाली में समण बोलते हैं, ओरिजिनल नाम समण है। और जो ब्राह्मण संस्कृति है उसका कहीं जिक्र नहीं मिलता, वो कहीं नहीं है। संस्कृति एक ही है, पर उसके अगेंस्ट में अपोजिशन में बोल देते हैं कि ये संस्कृति उनकी है जो उनके साथ बाहर से लोग लेके आए, कल्चर लेके आए। ये बात मैंने उनको कही। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप मेरे को बताओ कि यहूदियों की जो संस्कृति है उसमें जो शब्द आता है उनको हूद बोलते हैं और यहूदी संस्कृति बोलते हैं। जो, जो इस्लाम है उनको इस्लामिक संस्कृति बोलते हैं और उनको इस्लामिक कल्चर बोलते हैं और इस्लाम से बनी हुई है वो, मुसलमान बोलते हैं। जो ईसाइयों की संस्कृति है उसको क्रिश्चियन संस्कृति बोलते हैं और वो क्राइस्ट लोग हैं। जो किसी देश में और भी जो लोग हैं, जैसे सिखों की संस्कृति है तो उसको सिख संस्कृति बोलते हैं, उनको सिख बोलते हैं।
तो भाई अगर ये श्रमणों की संस्कृति है, श्रमणों की संस्कृति है और ये श्रमणों की भाषा है, तो इस संस्कृति के लोगों को क्या बोलेंगे? तुम मेरे को बता दो हमें क्या बोलेंगे। चलो समण पसंद नहीं है, समण में दिक्कत आ गई है, समण में तुमने रट्टा मार लिया कहीं से कि समण और बमण दोनों एक ही होते हैं और नहीं मानते इस बात को क्योंकि लिख चुके हो तो मानोगे कैसे? तो हम हैं कौन? जब हमारी श्रमण संस्कृति है, समण संस्कृति है, तो भैया जब जब, जब तुम कहते हो कि मुसलमान संस्कृति का मुसलमान है, ईसाई संस्कृति का ईसाई है, जर्मन संस्कृति का जर्मन है और यहूदी संस्कृति का यहूदी है और बौद्ध संस्कृति का बौद्ध है, तो समण संस्कृति का कौन होगा? अब समण संस्कृति क्या कास्टों में टुकड़ों में बटेगी उस समय, जबकि ना cast है ना टुकड़े हैं। तो श्रमण संस्कृति के बंदे को श्रमण बोलेंगे संस्कृत भाषा में, और समण संस्कृत क्योंकि समण संस्कृति हमारा ओरिजिनल नाम है तो श्रमण ही तो बोलेंगे। और अगर ना भी बोलना चाहो हमें कोई ऐतराज नहीं है, हमें तो ये बता दो हम हैं क्या, हमारी संस्कृति क्या है, या हम बिना संस्कृति के घूम रहे हैं। ये 120 करोड़ लोग, इनकी कोई कल्चर ही नहीं है। ये इनके इतने पुराने पुराने रीति रिवाज हैं, इतने पुराने पुराने इनके फेस्टिवल हैं, इतने पुरानी पुरानी भाषा है, इतने पुराने पुराने इनके राजकाज हैं, इनके सम्राट ashok जैसे लोग हैं, इनके बुद्ध जैसे लोग हैं, ये बिना संस्कृति के घूम रहे हैं, इनकी कोई पहचान ही नहीं है, ये बिना पहचान के लावारिस लोग हैं। तो भाई कुछ तो हद करो, कहीं तो टिको, कहीं तो आओ। हम बहस करने को तैयार हैं, हमें बता दो हम कौन है, हम तो वही वही मान लेंगे। पर तुम खाली अपनी बात को सच करने के लिए, और जब से हम समण शब्द का प्रचार कर रहे हैं और समण के बारे में बोल रहे हैं, तुम कूद कूद के आ जाते हो। पहले कहाँ थे भाई? पहले बोलते ना एक बार। वो बुद्ध की जो किताब है, जो धम्मपद है, उसमें समणा वमणा का जिक्र है। अब तुम पत्थर पे लिखे को मानते हो पर बुद्ध के लिखे को नहीं मानते, ये भी बड़ी अजीब बात है। पहली वाली बात नहीं मानते। जो वो मेगस्थनीज की इंडिया में सात सात प्रकार के समण हैं, तुमको वो नहीं दिखाई देते, वो तुमको कुछ और दिखाई दिखाई देते हैं। पत्थरों से खोद के लाते हो, ताम्र पत्थरों से खोद के लाते हो, और जो आंखों के सामने चल रहा है सिस्टम, उस पर कोई जिक्र नहीं है। तो तर्क कर लो भाई, तर्क वितर्क के लिए बोला है, हजार बार बोला है कि तर्क वितर्क से सारी चीज़ें निकलती हैं। और हम तर्क वितर्क में अगर मान लो आपको लगता है कि गलत है तो हमको बता दो कि हम हैं कौन। तो खाली बात को बिगाड़ोगे ही तो बात को संभालोगे नहीं, तो बताओगे नहीं हम कौन है कौन नहीं है। ये बात वहाँ उनसे हुई, मान गए वो इस बात को कि ठीक कह रहे हो आप, मेरी समझ में थोड़ा अंतर था, मैं साइंस जर्नी को बात करूंगा, बात करो या ना करो, पर हमें थोड़ी दिक्कत हो रही है क्योंकि बार बार लोग जैसे जैसे समण का प्रचार हो रहा है वैसे वैसे वो सवाल करते हैं। ये वीडियो बनेगी तो शायद ये काम आएगी, आप लोगों को भी समझ में आएगा कि क्योंकि ऐसी बातें निकल के आएंगी, जैसे जैसे हम इकट्ठे होंगे वैसे वैसे हमें बिखेरने के लिए नई नई चीज़ें निकल के आएंगी, उनका मुकाबला करेंगे हम समय के हिसाब से। हमारे एक यहाँ अच्छे संगी हैं, आजकल साइलेंट हो गए हैं, नाम है उनका अनिल वानकर।
बहन जी थी रंजना वांडकर। एक दिन अब चूंकि ड्यूटी तो लगी थी रंजना वांडकर की यहाँ पे ट्रेनिंग देने की, पर उनके जो हस्बैंड थे उन्होंने पोर्टल उनको दे दिया और वो यहाँ पढ़ाने आ गए। गलत किया उन्होंने, क्योंकि अगर ड्यूटी उनकी थी तो पोर्टल उनको नहीं देना चाहिए था, क्योंकि वो इतने एक्टिव नहीं थे, एक्टिव बहन जी थी। अब वो यहाँ कहीं से पढ़ के आए, शायद वहीं से वीडियो देख के आए। अब यहाँ कहने लगे समण और वमण दोनों एक ही होते हैं, जो ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं वही समणों में से वमण बने हैं। अब मेरे को खबर पड़ी, दो तीन संघियों फ़ोन आया जी कि वो तो पूरा आइडियोलॉजी को उल्टा करके बता रहे हैं। तो मैं वहाँ पोर्टल पर ज्वाइन किया, मैंने सुना, वो फिर कहने लगे समण वमण एक ही होते हैं। तो मैंने उनसे कहा, अरे भाई आप जब यहाँ संघ में आए थे तो ये बात तय थी कि हम समण संखति पे काम कर रहे हैं और समण और वमण का पूरा स्पष्ट है, और जब हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं तब काम करते हैं। आप पहले ऐसे व्यक्ति हो जो अपनी आइडियोलॉजी को अपने हाथों से ही काट रहे हो, सिर्फ इसलिए कि किसी व्यक्ति ने कह दिया वीडियो में कि समण वमण एक होते हैं, तो आप इसका कोई एविडेंस लाओ, कुछ तो लेके आओ। अगर समण वमण एक ही होते हैं तो भाई मुझे ये समझा दो कि ये वमण कम पढ़े लिखों पर अत्याचार क्यों करते हैं, या जिनको पढ़ाते हैं उनको अत्याचार क्यों करते हैं, या जो बुद्धिजीवी लोग हैं ये हमारे ऊपर क्रूरता क्यों करते हैं, इसी बात का जवाब दे दो, बाकी बातें तो हम बाद में पूछ लेंगे। वो कहने लगे जी आप जो बता रहे हो वो ठीक है और बाकी जो लोग बता रहे हैं वो ठीक नहीं है। अरे भैया जो मैं बता रहा हूँ और जो बाकी लोग बता रहे हैं, हम तर्क वितर्क के लिए 24 घंटे तैयार हैं। हम तो अपनी नेशनलिटी, अपनी आइडेंटिटी ढूंढते ढूंढते परेशान हैं। हम नहीं कहते कि हम ठीक हैं, पर जो सही है वो सामने तो आए, अभी तक तो कोई आया नहीं और ना कोई आता है। तो उन्होंने कहा जी हम गोंडवार पढ़-, पढ़ाना चाहते हैं, गोंड जो लोग हैं। अरे भाई गोंड जो लोग हैं, गोंडवाना जो लैंड है वो पूरे भारत, पूरी दुनिया की एक पेनिनसुला है, एक जगह है। आप गोंड गोंड करोगे, गोंड के बारे में बताओगे तो सारे लोग गोंड हैं, पर कहीं तो लाइन खींचोगे। उन लोगों ने अपना वमण संघ बना रखा है, आपको अपने बच्चे बचाने हैं, तो क्या वमण संघ में अपने बच्चे बचा लोगे आप? अगर उनको एक कहोगे तो बचा लोगे क्या? आपको फिर आवश्यकता क्या पड़ी है? अगर ये परेशानी ना होती तो हमको इकट्ठा होकर अलग इकट्ठा होने की जरूरत क्या पड़ती? हम प्रताड़ित हैं, परेशान हैं, इसलिए तो अलग इकट्ठे हो रहे हैं। अगर हम प्रताड़ना करने वाले के, पीटने वाले के साथ ही बैठे रहेंगे, उससे अलग नहीं हटेंगे, तो वो तो पीटता रहेगा हमें। उसको तो आदत पड़ी हुई है पीटने की, वो तो पीट के हमारा सारा सामान लेगा। वो नाराज हो गए, तर्क वितर्क करने तो कोई आता नहीं है। कह रहा जी भाई आप जो नॉलेज लाते हो, क्योंकि मैंने यहाँ जितने भी लोग हैं मैं उनको ये समझाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि जितने भी लोग हमसे बात करते हैं या हम जितने लोगों से बात करते हैं या हम भी जो बात करते हैं, वो जानकारी हमें किताबों से मिलती है, वो जानकारी हमें कहीं अखबार से मिलती है, कहीं वीडियो से मिलती है, कहीं अनुभव से मिलती है, कहीं देखकर मिलती है, कहीं माँ बाप से मिलती है, और फिर हम उसको प्रोसेस को पूरे को देखते हैं, जानते हैं।
पर हम जो यहाँ बात बता रहे हैं, जानकारी एक साइड में है। हम जानकारी के साथ साथ में ये भी देखते हैं कि हमारे लोगों की पुरानी कल्चर, हमारे लोगों की पुरानी स्थिति, हमारे लोगों का रहन सहन, हमारे लोगों का व्यवहार, हमारे लोगों की आज की स्थिति, वो सब कहाँ इसमें फिट होती है, कहाँ नहीं होती है। हम यहाँ तर्क वितर्क करते हैं, तर्क वितर्क करने के बाद में किसी निष्कर्ष पर पहुँचते हैं। हम किताबों के पीछे नहीं चलते हैं, क्योंकि वो जो सु जो राम बच्चन जी जो, जो थे साइंटिस्ट, उनसे मैंने कहा कि भाई ये जो जानकारी आप लाए हो बुद्ध के बारे में कि बुद्ध ऐसे बुद्ध वैसा, जो भी उन्होंने कहा, ये कहाँ से लाए? तो उन्होंने कहा कि देखो ये किताब एक है, यहाँ से मैं लेके आया। तो मैंने कहा भाई ये किताब किसकी है? ये जिसकी किताब है उससे पूछो कि वो ऐसा क्यों बोलता है। आप दूसरे की लिखी किताब को कोट करोगे तो पहले उससे पता तो कर लो कि वो ऐसी किताब क्यों लिखता है, आप उसकी किताब को सच क्यों मानते हो? क्योंकि आपके मन में भी ऐसी चीज़ है जो मैच कर गई उससे, इसलिए आपको लगता है। आप दूसरे पक्ष के बारे में भी तो सुनो, दूसरा पक्ष भी तो देखो, वो भी तो जरूरी है। कोई चीज़ ऐसे थोड़ी थोड़ी चलती है। ये बात रही तो वो जो हमारे खुद के संगी हैं उनको भी ऐसा लगा कि भाई समण वमण में जो समण वमण होते हैं वो दोनों, एक सीनियर होता है एक जूनियर होता है, ऐसा कहीं दूर दूर तक है नहीं। मैंने उनको ये बताया जो पटेल थे कि भाई जो विद्वान होता है, जो ज़्यादा जानकार होता है, जो पढ़ाने वाला होता है, उसका वमण शब्द कहीं नहीं है। पूरी दुनिया में वमण शब्द नहीं बोलते उसको। बम्मण या वमण या वमण का मतलब वाम पक्ष यानी कि उल्टा पक्ष होता है। एक दायां पक्ष होता है, एक वाम पक्ष होता है। वाम से बना हुआ है, उल्टे को बोलते हैं वाम, दाएं को बोलते हैं, बाएं को बोलते हैं सीधा, दाएं को बोलते हैं सीधा और वाम को बोलते हैं उल्टा। वमती से उल्टी बनी है और वमथू बोलते हैं जो उल्टी होकर सामान आता है उसको बोलते हैं। तो वहीं से वम बनाए, वहीं से भम बनाए, वहीं से भम्मण बनाए, वहीं से ब्राह्मण बनाए। एक बात है। दूसरी बात, आप स्पष्ट रूप से इस बात को जान लो कि जो विद्वान होता है उसको या तो विद्वान के नाम से बोलते हैं या पाली में व्यू के नाम से बोलते हैं, व्यू के नाम से तो व्यू होगा, या उसको याति के नाम से बोलते हैं, याता के नाम से बोलते हैं, यात, यात मतलब ज्ञात, यानी भी बोलते हैं, यानी भी बोलते हैं, उसको बुद्ध बुद्धिमंतु भी बोलते हैं, उसको बुद्धिमान भी बोलते हैं, पर भाई किसी भी हालत में बमण नहीं बोलते। ये कोई शब्द नहीं है। जब से इस पर बात बहस हो रही है, खूब ढूंढा मैंने, और फिर भी कोई अगर दिखा दे ला दे तो हम उस पर बहस करने को तैयार हैं। ये बात वो समझ गए, जान गए कि भाई क्योंकि कोई व्यक्ति किताब लिख दे और किताब लिखने के बाद उस पर कैसे मने करे, उसकी जी, उसका जीवन खत्म हो जाता है, लोग उसकी मान्यता खत्म कर देते हैं, लोग कहते हैं अरे तू कैसी किताब लिखता है, तेने उल्टी लिख दी, और उस पर भी वो लेक्चर दे दे उस पर तो और समस्या है। तो वो अपनी सपोर्ट में कहीं पत्थर लेके आएगा, कहीं ताम्रपत्र लेके आएगा। भाई हम ताम्रपत्र पे और पत्थर पे यकीन नहीं करते।
हम यकीन करते हैं कि हमारे साथ क्या घट रहा है, कौन हमारे साथ क्या कर रहा है। कोई हमें किताब में लिख दे कि ब्राह्मण बहुत सुशील सज्जन होता है और ये समणों का बड़ा हितैषी होता है और ये समणों को अपनी सारी जायदाद और पैसा देता है और समणों को सब कुछ देता है और अपनी लड़की भी देता है और अपना लड़का भी देता है काम करने के लिए, गुलामी के लिए, और अपनी जमीन जायदाद देता है, पर है कहीं नहीं, तो क्या लिखे को सच मान लें? हो तो रहा है उल्टा, लिखा क्या है क्या नहीं है, और जो मनुस्मृति में लिखा है बिल्कुल उससे ज़्यादा चलता है। तो आप देखो कि चीज़ें कहाँ घट रही हैं, कहाँ नहीं घट रही हैं। बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए। बुद्धि बंद करके किसी के लिखे शब्दों पे, हमें नहीं पता कि वो शब्द किसने लिखे किसने लिखे। लोग कहते हैं कि ashok के एडिक्ट्स हैं, ashok ने लिखवाए हैं। अरे भाई, कौन प्रूव करेगा कि वो ashok के लिखे हुए हैं? कौन कहेगा कि वो बदले नहीं गए? कौन कहेगा कि वो ज़मीन में नहीं गाड़ दी गए? कौन कहेगा कि वो बाद में नहीं लिखे गए? कोई है प्रूफ क्या? पत्थरों पर लिखे का कोई प्रूफ नहीं होता कि वो कितने साल पुराने हैं, इसलिए वो बहस बेकार है। ताम्रपत्र पर लिखे हुए का भी कोई सबूत नहीं होता कि वो कितने पुराने हैं। बहुत सारे अक्षर ऐसे हैं जो नए नए उसमें डाले गए हैं, नए नए उसमें कब भाषा बदल दी गई, कितने अक्षर बदले गए, कोई नहीं जानता। और कोई पुरानी भाषा में जो, जो भी आदमी है जो उसमें करप्शन करेगा, जो उसमें बदलाव करेगा, जो अपने मतलब का लिखेगा, वो नई भाषा में क्यों लिखेगा? वो तो पुरानी भाषा में लिखेगा ताकि पूरा हो जाए। जो फोर्स डॉक्यूमेंट बनते हैं आज के समय, जो जाली कागज़ बनते हैं, किसी को अगर 20 साल पुराना जाली कागज़ बनाना हो तो वो 20 साल पुराना स्टाम्प लाता है और 20 साल पुराने स्टाम्प पे उसी के हाथ से, क्योंकि पहले टाइप नहीं था, नहीं था तो हाथ से लिखता है, कलम से और इंक से लिखता है, बिल्कुल ऐसा ही बनाता है, फिर भी पकड़ा जाता है। तो वैसे वो पकड़ में आ जाते हैं।